अगर आप गांव में एक business को शुरुआत करना चाहते हैं परंतु गांव के मॉडल के हिसाब से कौन सा business फिट होगा ये आपको समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है ना, गांव में किसी भी business को शुरुआत करने से पहले हम सबका मन में ये सवाल आता है कि गांव में हम business को क्यों शुरू करें, या फिर गांव में सबसे ज़्यादा चलने वाला business कौन सा है, या फिर देखिए उस business के अंदर क्या हमें कस्टमर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, या फिर माल बिकेगा नहीं बिकेगा, कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, कितना प्रॉफिट हम कमा सकते हैं, और फाइनली गांव में मुझे कौन सा business करना चाहिए। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा गांव में चलने वाली business. तो चलिए बिना देरी के शुरुआत करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। नमस्कार, मैं bijay kumar, business consultant. देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये समझना होगा कि हम गांव में business को क्यों शुरू करें। देखिए नॉर्मली शहर की जो आबादी होती है ये गांव की आबादी से बहुत ज़्यादा होती है, परंतु कुछ business ऐसे हैं जो गांव के लिए बेस्ट है और इसका भी आप रीजन जान लीजिए। देखिए आज के टाइम पे ना भारत का जो कुल आबादी है 140 करोड़ से भी ज़्यादा लोग है और इसमें से देखिए 64% से लेकर 65% पॉपुलेशन यानी करीब करीब 90 करोड़ से ज़्यादा लोग जो कि आज के टाइम पे गांव में रहते हैं। यानी गांव में business करने के लिए अपॉर्चुनिटी है और इसके साथ इसका फ़ायदा देखिए, आपको गाँव में कम कंपटीशन मिलेंगे और कम पैसे के अंदर आपको मजदूर भी मिल जाएंगे। यानी गांव में business करके आसानी से पैसा कमाया जा सकता है। तो फिर गांव में चलने वाला मेरा पहला business ideas होगा कंस्ट्रक्शन मटेरियल business. अब देखिए सबसे पहले इसका कारण जान लेते हैं, गांव में कंस्ट्रक्शन मटेरियल business क्यों चलेगा। क्योंकि देखिए गांव में हर रोज़ कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चलते रहता है, यानी किसी का घर बन रहा है, कहीं रोड बन रहा है, या फिर कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्शन का काम आपको हर रोज़ देखने को मिलता है। खास करके प्रधानमंत्री आवास योजना के चलते हर रोज़ किसी ना किसी का घर बनते आपको नजर आएंगे। परंतु यहाँ पे देखिए लोगों को घर बनाने के लिए जो सामान चाहिए होता है, जैसे कि ईंट, सीमेंट, रेत, पत्थर, आयरन रोड, ये सारे सामान को खरीदने के लिए एक साथ उनके पास पैसा नहीं होता है। और गवर्नमेंट का जो स्कीम है ना उसमें भी देखिए फेज बाय फेज पैसे मिलते हैं। तो ऐसे में देखिए जिनके पास 1-2 लाख है वो सोच सकते हैं कहीं दूर जाके जहाँ पे सस्ता पड़ता है वहाँ से वो खरीद सकते हैं। परंतु जिनके पास इतने सारे पैसा नहीं है वो नज़दीक से ख़रीदने के लिए प्रीफर करते हैं, अपना खर्चा घटाने के लिए। और ये भी होता है ना, जान पहचान होने के कारण थोड़ा बहुत वो उधारी भी ले लेते हैं ताकि जब उनको पैसा मिले तो वो दे देते हैं। इसीलिए देखिए कंस्ट्रक्शन मटेरियल business को शुरुआत करने के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होगी, क्योंकि शुरुआती में अगर आप ईंट, सीमेंट, रेत, पत्थर, बाइंडिंग वायर, आयरन रॉड, ये सारे सामान के साथ अगर आप शुरुआत करेंगे तो आपको कम से कम 4 से 5 लाख इन्वेस्टमेंट करना होगा। और इसमें देखिए आप 20 से 25% प्रॉफिट मार्जिन कमा सकते हैं, परंतु ये कम्प्लीटली डिपेंड करेगा आपका प्लेस टू प्लेस और सीजन टू सीजन के हिसाब से। और इसके अलावा देखिए जब आपका business आगे बढ़ेगा यानी आपका डिमांड बढ़ेगा और लोग आपके पास ज़्यादा आएंगे तो फिर आप इसके अंदर और भी थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यानी आप और भी प्रोडक्ट को इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि प्लास्टिक सीट, मेटल सीट, या फिर देखिए ग्लास, टाइल्स या फिर स्टील का विंडो, रेलिंग, ये सारे सामान को आप ऐड करके और भी आप थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। अब देखिए गांव में चलने वाला मेरा दूसरा बिजनेस आइडियाज़ होगा पोल्ट्री फार्मिंग। अब देखिए पोल्ट्री प्रोडक्ट की जो डिमांड है ना, ये हर जगह है, चाहे सिटी हो या फिर रूरल एरिया, हर जगह पोल्ट्री प्रोडक्ट की डिमांड है और गवर्नमेंट की सपोर्ट भी मिलता है, इसीलिए आप इसको लो कॉस्ट में शुरुआत कर सकते हैं। यानी इसका पूरा सेटअप करने के लिए, यानी मुर्गी रखने के लिए सबसे पहले देखिए आपको शेड कंस्ट्रक्शन करना होगा और उसके अंदर आपको light, fan, feeder, drinker, weighing scale, brooder और आपको पानी की फैसिलिटीज़ रखना होगा और साथ में आपको लेबर की ज़रूरत होगी। देखिए अगर आप एक हज़ार मुर्गी तक पालते हैं तो फिर आपको लेबर की ज़रूरत होगी, वरना आप खुद इसको अकेला भी मैनेज कर सकते हैं। और इसके अलावा देखिए आपको चीक्स, फीड, मेडिसिन, ये सारे चीज़ों की भी ज़रूरत होगी। यानी इसका ओवरऑल सेटअप कॉस्ट होगा, अगर आप मान के चलिए एक हज़ार मुर्गी से आप शुरुआत करना चाहते हैं तो फिर एक हज़ार मुर्गी के लिए एक हज़ार स्क्वायर फीट शेड कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत होगी और उसके लिए देखिए आपको दो लाख इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होगी, यानी पर स्क्वायर फीट टू हंड्रेड रुपीज़। यानी देखिए दो से तीन लाख आप इन्वेस्टमेंट करके शॉर्ट टाइम के अंदर आप हाई प्रॉफिट कमा सकते हैं। क्योंकि देखिए मुर्गी का जो बेस्ट साइकिल होता है ना, अगर आप मान के चलिए व्हाइट मुर्गी जिसको ब्रॉयलर कहते हैं उसको अगर आप पालते हैं तो उसका बेस्ट साइकिल होता है 45 डेज और कलर मुर्गी का होता है 60 डेज। यानी व्हाइट मुर्गी अगर आप ब्रॉयलर पालते हैं तो फिर एक साल के अंदर छः से सात बैच आप निकाल सकते हैं और कलर मुर्गी का चार से पाँच बैच आप निकाल सकते हैं। यानी अगर आप सेल्स ठीक ठाक कर लेते हैं और आपको कोई उधारी ना देना पड़े तो फिर आपको हर बैच में अच्छा खासा प्रॉफिट मिलते रहेंगे। परंतु वो कैसे होता है वो भी देख लेते हैं। सपोज मान के चलिए आप एक हज़ार मुर्गी से शुरुआत कर रहे हैं, वो भी कलर मुर्गी से। अब देखिए कलर मुर्गी जो है ना, ये अलग-अलग मार्केट में इसका प्राइस अलग-अलग होता है। कहीं पे एक सौ चालीस तक, कहीं पे डेढ़ सौ, कहीं पे एक सौ अस्सी या फिर दो सौ में भी ये मार्केट में बिकता है। यानी कलर मुर्गी का जो एवरेज वेट होता है ना, ये एक किलो आठ सौ से लेके दो के जी इसका एवरेज वेट होता है। अब देखिए एक मुर्गी एक किलो होने में जो खर्चा होता है एक सौ दस से लेके एक सौ बीस रुपया खर्चा होता है। यानी एक किलो पे आपको कितना प्रॉफिट मिलता है, तीस से पचास रुपया आपको प्रॉफिट मिलता है। दो के जी पे आपको कितना मिलेगा, अस्सी से सौ रुपया आपको प्रॉफिट मिलेगा। यानी एक हज़ार मुर्गी पे आप एक लाख तक प्रॉफिट कमा सकते हैं। अगर कहीं पे रेट ऊपर नीचे भी होता है ना, तब भी आप साठ से सत्तर हज़ार प्रॉफिट कमा सकते हैं। परंतु देखिए इसमें ना आपको कुछ खास बातें ध्यान में रखना होगा। जैसे कि देखिए जब आप शेड कंस्ट्रक्शन करेंगे तो आपका शेड कंस्ट्रक्शन ऐसा होना चाहिए ईस्ट से वेस्ट, यानी पूर्व से पश्चिम की ओर होना चाहिए। इसमें आप लेंथ जितना चाहे ले सकते हैं, यानी आपका जो लंबाई है वो आप जितना चाहे उतना ले सकते हैं, परंतु आपका विड्थ जो है, चौड़ाई जो है, वो आपको तीस फीट से कम रखना होगा। सपोज मान के चलिए आप एक हज़ार स्क्वायर फीट का शेड कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं तो फिर आपका लेंथ होना चाहिए पचास फीट और आपका विड्थ होना चाहिए बीस फीट, ताकि आपका प्रॉपर वेंटिलेशन होगा। वरना देखिए प्रॉपर वेंटिलेशन ना होने के कारण मुर्गी का ग्रोथ में रुकावट देखने को मिलता है। अब देखिए इसके बाद गांव में चलने वाला मेरा जो business ideas होगा वो है ट्यूशन सेंटर। देखिए अगर आप एक पढ़े लिखे हैं और आप अपने इलाके में रहकर कुछ करना चाहते हैं तो फिर आपके लिए सबसे बेस्ट बिजनेस आइडिया है ट्यूशन सेंटर। क्योंकि देखिए ट्यूशन सेंटर जब आप अपने घर से शुरुआत करेंगे तो फिर आपको कोई इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आप अपने घर के अंदर एक छोटे से कमरे में कुछ बच्चों को लेके आप शुरुआत कर सकते हैं। परंतु जब आप इसको बड़े लेवल पे करेंगे तो फिर आपको प्रोफेशनल सेटअप करना होगा और उसके लिए देखिए आपको कम से कम दो से ढाई लाख इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होगी। जैसे कि आपको कम से कम 200 से 250 स्क्वायर फीट एरिया की ज़रूरत होगी और इसमें देखिए आपको white board, chalk, marker, study material, projector, light, fan, ये सारे चीज़ें आपको ज़रूरत होगी। और इसके साथ देखिए आपका जो ट्यूशन सेंटर है ये एक अच्छे लोकेशन यानी अच्छे परिवेश में होना चाहिए। और उसके साथ देखिए आप कुछ क्वालिफाइड और ट्रेन टीचर को भी साथ में ले सकते हैं ताकि आप खुद तो कमाएंगे और दूसरे को भी कमाने के लिए मौका देंगे। यानी ट्यूशन सेंटर business जो है ना, इसका शुरुआत ही छोटा होता है परंतु इसका ग्रोथ बहुत बड़ा होता है। यानी आप 10-20 बच्चे से शुरुआत करके 100, 200, 500 बच्चे तक आप पहुंच सकते हैं। यानी देखिए अगर आप एवरेज एक बच्चे से 500 रुपीज़ लेते हैं और आप कुछ दिन में मान के चले 100 बच्चे तक पहुंच जाते हैं तो ऐसे ही आप गांव में रहकर 50,000 कमा सकते हैं। अब देखिए गांव में चलने वाला ये जो तीनों बिजनेस आइडिया मैंने आपको दिया, अगर आप इसके ऊपर डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए ताकि मैं इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बना के इस चैनल के ऊपर अपलोड कर दूंगा। परंतु देखिए गांव में चलने वाला और भी बिजनेस आइडियाज़ के ऊपर मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं, अगर आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर जरूर करिए। तब तक के लिए मैं bijay kumar आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।